हेलो एवरीवन, मैं Vipin Jain, founder of learn equity with Vipin Jain. Friends, आज तारीख है ट्वेंटी सिक्स ऑफ दिसंबर 2023। अब आप सोच रहे होंगे मैं आपको तारीख क्यों बता रहा हूँ। तारीख बताने के पीछे काफ़ी ठोस रीज़न है आज मेरे पास। एक्चुअल में देखा जाए तो इस साल के लिए लगभग four to five days pending है या बचे हैं, शेष हैं। और देखा जाए अब एक जनवरी से बाज़ार जो है बजट पर फोकस्ड होने वाला है। एक तारीख के बाद से अब आपको मार्केट में प्री बजट रैली दिख सकती है, यानी कि बाज़ार में अब उन शेयरों के अंदर आपको तेज़ी दिखेगी जिनका बजट से सीधा-सीधा कनेक्शन है, यानी कि वो सेक्टर जो गवर्नमेंट के फोकस में है, गवर्नमेंट की प्रायोरिटी में है। और देखा जाए तो इस बजट के अंदर भी उन पर गवर्नमेंट का विशेष रूप से फोकस रहेगा। तो आज मैं आपके साथ पांच ऐसे स्टॉक लेकर आया हूं। वैसे ये लिस्ट तो काफ़ी बड़ी हो सकती है, पर मैं फिर भी आज आपके साथ पांच ऐसे स्टॉक डिस्कस करूंगा जिनके अंदर आपको बजट प्री रैली दिख सकती है, बजट से पहले एक रैली दिख सकती है, क्योंकि बाजार इन शेयरों को लेकर आपको आने वाले समय में पॉजिटिव दिखाई देगा, क्योंकि ये सभी उन सेक्टर को बिलोंग करते हैं जो बजट के अंदर विशेष रूप से गवर्नमेंट के फोकस में रहने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। सबसे पहली जो हमारी कंपनी है वो डिफेंस सेक्टर की कंपनी है और डिफेंस सेक्टर के अंदर गवर्नमेंट का एक विशेष रूप से फोकस है। गवर्नमेंट ने देखा जाए तो पिछले बजट में लगभग थर्टीन परसेंट वेटेज जो है डिफेंस सेक्टर को दिया था, यानी कि गवर्नमेंट का डिफेंस सेक्टर पर एक विशेष रूप से फोकस रहा है, क्योंकि गवर्नमेंट डिफेंस सेक्टर के अंदर भारत को आत्मनिर्भर बनाने की कोशिश में है। और ये जो कंपनी है इसका नाम है H A L Hindustan Aeronautics Limited. और इस कंपनी के लिए देखा जाए ये समय इस समय गोल्डन पीरियड चल रहा है। कंपनी के ऊपर ऑर्डर की भरमार है, कंपनी के पास एक अच्छी खासी ऑर्डर बुक है। और ये कंपनी देखा जाए एट प्रेजेंट एयरक्राफ्ट बना रही है, कंपनी जो है हेलीकॉप्टर्स बना रही है। और देखा जाए तो टेक्नोलॉजी के हिसाब से इस कंपनी को फ्रांस की सैफरन जैसी कंपनियों का सपोर्ट है और कंपनी लगातार नए नए प्लांट लगा रही है। और इस कंपनी ने रिसेंटली आईएनएस विक्रांत के लिए गैस टरबाइन बनाने का भी काम किया था। और देखा जाए तो ये कंपनी टेक्नोलॉजी बेस्ड भी इस समय काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रही है। और जिस तरीके से अब कंपनी का पोर्टफोलियो बढ़ रहा है और जिस तरीके से कंपनी तेजस जैसे विमान को बना पा रही है, उसके कारण अब इस कंपनी को काफ़ी सारी नेबरिंग कंट्री से अब ऑर्डर भी मिल रहे हैं, यानी कि ये कंपनी अब एक्सपोर्ट की ओर भी अपने कदम बढ़ा रही है। फिर जिस तरीके से डिफेंस सेक्टर के अंदर करंट गवर्नमेंट का फोकस है, वो क्लियर कट ये बता रहा है कि इस साल भी डिफेंस सेक्टर को गवर्नमेंट खासा वेटेज डिफेंस सेक्टर को देगी। और डिफेंस सेक्टर के अंदर एच ए एल एक एकमात्र ऐसी कंपनी है जो सबसे ज़्यादा वेटेज रखती है इस समय और जो सबसे ज़्यादा गवर्नमेंट की प्रायोरिटी में है। देखा जाए तो ये कंपनी अपने हाई से काफ़ी इस समय करेक्ट भी हो चुकी है। लगभग 2800 का इस कंपनी का एट प्रेजेंट भाव है और लगभग 4100 का ये कंपनी हाई भी दिखा चुकी है। मेरी नज़र में अगर देखा जाए बजट तक ये कंपनी अपने प्रीवियस हाई को छूने का दमखम रखती है, यानी कि 4100 के आसपास ये आपको कंपनी दिख सकती है, क्योंकि बाजार भी कहीं ना कहीं अब डिफेंस सेक्टर की इस रैली को समझ रहा है और समझेगा, क्योंकि गवर्नमेंट का इस सेक्टर के ऊपर विशेष रूप से फोकस है। दूसरी जो हमारी कंपनी है वो रेलवे सेक्टर की कंपनी है। रेलवे सेक्टर के अंदर गवर्नमेंट का विशेष रूप से फोकस है और रेलवे के अंदर गवर्नमेंट लगातार इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ा रही है। देखा जाए तो नए नए रेलवे ट्रैक्स बिछाए जा रहे हैं, क्योंकि हाई स्पीड ट्रेन चलाई जाएंगी। वंदे भारत ट्रेन जैसी ट्रेनों को गवर्नमेंट लगातार अपनी फ्लीट में ऐड कर रही है। फ्रेट कॉरिडोर बना रही है, नए सिग्नल सिस्टम चेंज कर रही है गवर्नमेंट। और देखा जाए तो गवर्नमेंट फ्रेट वैगन्स भी लगातार खरीद रही है। तो जो ये बता रहा है कि गवर्नमेंट रेलवे सेक्टर के ऊपर विशेष रूप से फोकस कर रही है। रेलवे सेक्टर के अंदर अगर देखा जाए तो लास्ट ईयर गवर्नमेंट ने लगभग 2.5 लाख करोड़ रुपए का बजट रखा था, जो कि इस साल और बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि गवर्नमेंट लगातार रेलवे का एक्सपेंडिशन कर रही है। और जो आज की हमारी जो कंपनी है उसका नाम है IRFC, Indian railway finance corporation. Railway sector के प्रोजेक्ट्स को फाइनेंस करने वाली देश की दिग्गज कंपनी या एकमात्र कंपनी जो रेलवे सेक्टर के लिए एक मोनोपोली कंपनी के तहत काम करती है। और ये आप कह सकते हैं रेलवे सेक्टर को कहीं भी अगर एक्सपेंशन करना है तो वो पैसा IRFC के माध्यम से ही लाना होता है। और जिस तरीके से मैंने आपको बताया कि रेलवे के अंदर कैपेक्स चल रहा है, उसका एकमात्र बेनिफिशरी IRFC है, जिसको हर तरीके की तेज़ी का मज़ा मिलने वाला है। और आप देखिए IRFC के शेयर में इस समय तेज़ी दिख रही है, पिछले कुछ दिनों से भी तेज़ी दिख रही है। बाजार इसकी री रेटिंग करने में भी लगा हुआ है और ये री रेटिंग आपको आगे भी होती हुई दिखेगी, क्योंकि IRFC देखा जाए तो एक समय स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल्स और स्ट्रॉन्ग फ्यूचर वाली कंपनी दिखाई दे रही है, जिसके पास आने वाले समय में काफ़ी सारा बिजनेस आने वाला है। और अगर गवर्नमेंट ने रेलवे सेक्टर के अंदर अपने कैपेक्स को फर्दर बढ़ाया तो इसका मतलब ये होगा IRFC को यहाँ पर सीधा सीधा बेनिफिट होगा। तो मेरी नज़र में IRFC भी आपको लगभग 25 से 30 परसेंट का रिटर्न ईजिली दिखा सकता है आने वाले एक दो महीने के अंदर, और बजट से पहले एक स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट होगा यहाँ पर एक अच्छी खासी रैली के लिए। तीसरा जो हमारा सेक्टर है वो सेक्टर है पावर सेक्टर।
पावर सेक्टर को तो आप जानते ही हैं, पावर सेक्टर को हमने कितनी बड़ी कवरेज दी है, क्योंकि पावर सेक्टर देखा जाए तो अपनी कैपेसिटी को दोगुना करने जा रहा है आने वाले पाँच सालों के अंदर। और पावर सेक्टर के अंदर गवर्नमेंट का विशेष रूप से फोकस है रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर पर। गवर्नमेंट चाहती है ज़्यादा से ज़्यादा बिजली पावर सेक्टर के अंदर रिन्यूएबल सेक्टर से बनाया जाए। और गवर्नमेंट लगातार एक्सपेंशन कर रही है, लगातार कंपनियों को फोर्स कर रही है कि आप नए नए प्रोजेक्ट लगाएँ, नए नए गवर्नमेंट जो है रिफॉर्म्स ला रही है पावर सेक्टर के अंदर। और आप देखिए सरकारी कंपनियाँ किस तरीके से कैपेक्स कर रही हैं, लगातार नए नए प्लांट्स कंपनियाँ लगा रही हैं, क्योंकि आने वाले समय में जो पावर की डिमांड होगी वो जब ही पूरी हो पाएगी जब हमारे पास पावर कैपेसिटी बढ़ चुकी होगी। और इस कैपेसिटी एक्सपेंशन के लिए पैसे की भी ज़रूरत है। तो आज मैं जो कंपनी आपके साथ लाया हूँ, हमारी all time favourite company power finance corporation. ये कंपनी देखा जाए लगभग दो सौ रुपये के आसपास से हमने कवर की थी, वहाँ से इस कंपनी ने ज़बरदस्त रैली दिखाई है एक साल के अंदर। और ये कंपनी आपको आगे भी बहुत बड़ी रैली दिखाने वाली है, क्योंकि ये पावर सेक्टर को फाइनेंस करने वाली देश की एक दिग्गज कंपनी है जो आरईसी के अंदर 53% स्टेक होल्ड करती है। और पावर सेक्टर का कैपेक्स इस कंपनी के बिना पूरा नहीं हो सकता, क्योंकि ये कंपनी पावर सेक्टर पर फोकस करने वाली एक देश की दिग्गज कंपनी है। कंपनी रिटर्न ऑन इक्विटी के लिहाज से देखें, अर्निंग के लिहाज से देखें, सभी पैमानों पर ये कंपनी इस समय अट्रैक्टिव है। और ये कंपनी देखा जाए तो इस समय अपने प्राइस टू बुक के आसपास भी है। और साथ ही साथ इस बजट के अंदर पावर सेक्टर के अंदर गवर्नमेंट विशेष रूप से फोकस कर कर पावर सेक्टर को इस समय फोकस करेगी और पावर सेक्टर की इस रैली में पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन लीड करता हुआ दिखाई देगा। यानी कि बजट से जो पहले प्री रैली आएगी उसके अंदर आपको पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन के अंदर एक अच्छी खासी रैली दिख सकती है। और ये शेयर अगर आपको यहाँ से 20-30 परसेंट की भी, 20 से 30 परसेंट की भी तेज़ी दिखा दे आने वाले महीने भर के अंदर, तो कोई बड़ी बात नहीं होगी, क्योंकि पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन फाइनेंशियल के आधार पर भी एक री रेटिंग कैंडिडेट है और साथ ही साथ गवर्नमेंट के फोकस वाले सेक्टर की ये कंपनी है। तो मेरी नज़र में पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन भी एक प्री बजट रैली का स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट है। चौथी जो हमारी कंपनी है वो माइनिंग सेक्टर की कंपनी है। माइनिंग सेक्टर भी एक अब देखा जाए तो नए नए रिफॉर्म से गुजर रहा है। गवर्नमेंट का इस सेक्टर पर विशेष रूप से फोकस है और ये सेक्टर देखा जाए तो अब तक अनटच सेक्टर माना जाता था। इनके अंदर लोग बाग कम इन्वेस्ट करते थे या ये शेयर काफ़ी कम चलते थे। कंपनी का नाम है जीएमडीसी और जिस तरीके से देखा जाए गवर्नमेंट रेयर मिनरल्स के लिए अब ऑक्शन करने जा रही है और गवर्नमेंट का विशेष रूप से फोकस है, इस कंपनी को इसका काफ़ी बड़ा बेनिफिट होने वाला है। कंपनी देखा जाए तो एट प्रेजेंट भी रेयर मिनरल्स में कंपनी कारोबार करती है और इस कंपनी ने अपनी कैपेसिटी का भी एक्सपेंशन किया है। कंपनी ने माइनिंग, काफ़ी सारी माइनिंग को ऑक्शन करके जीता भी है और वो आने वाले समय में हमें कंपनी के रेवेन्यू में दिखने वाली है। और ये कंपनी एक स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट है ग्रोथ का। और माइनिंग सेक्टर के जो रिफॉर्म्स हैं, माइनिंग सेक्टर पर जो गवर्नमेंट का फोकस है, वो इसका असर इस कंपनी की बैलेंस शीट पर, कंपनी के फाइनेंशियल्स पर आपको सीधा सीधा दिखाई देगा। और मुझे कहीं ना कहीं ये लगता है कि गवर्नमेंट माइनिंग सेक्टर के अंदर बजट के अंदर काफ़ी बड़ी घोषणाएँ करेगी और उस घोषणाओं में जीएमडीसी को आपको एक विशेष रूप से फ़ायदा दिखने वाला है। तो जीएमडीसी भी देखा जाए आने वाले समय में आपको काफ़ी बड़ी रैली दिखा सकता है। ये महीना मुझे लगता है कहीं ना कहीं जीएमडीसी और एनएमडीसी जैसी कंपनियों का हो सकता है। तो आपको माइनिंग सेक्टर की कंपनियों पर भी विशेष रूप से फोकस रखना चाहिए बजट से पहले, और बजट के बाद की तो रैली जो होगी वो घोषणाओं के बाद अलग ही आपको दिखाई देगी। पांचवी जो हमारी कंपनी है वो इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर की कंपनी है। कंपनी की ऑर्डर बुक लगभग 62,000 करोड़ रुपए की ऑर्डर बुक है, highest ever in the history है। कंपनी का नाम है एनसीसी नागार्जुना कंस्ट्रक्शन कंपनी। और ये कंपनी को जो मज़े आ रहे हैं देखा जाए तो सभी फील्डों से इस कंपनी को मज़े आ रहे हैं, क्योंकि कंपनी जो है देखा जाए तो एक्सप्रेसवे बनाने का भी कारोबार करती है, फ्लाईओवर टनल्स बनाने का भी कारोबार करती है, मेट्रोज बनाने का भी कारोबार करती है। कंपनी सैनिटेशन और वाटर ट्रीटमेंट से रिलेटेड भी प्रोजेक्ट पर काम करती है। पावर सेक्टर के अंदर भी ये कंपनी काम करती है, रेलवे के अंदर भी ये कंपनी काम करती है, इरिगेशन के अंदर भी कंपनी काम करती है और साथ ही साथ माइनिंग के अंदर भी ये कंपनी कारोबार करती है। यानी कि इस कंपनी को जो बेनिफिट होना है वो रोड्स एंड हाईवे से भी होना है, रेलवे से भी होना है, इरिगेशन से भी होना है, वाटर से भी होना है। तो ये कंपनी को देखा जाए तो एक डाइवर्सिफाइड ऑर्डर बुक इस कंपनी के पास है और इस कंपनी के पास ज़्यादातर ऑर्डर उन सेक्टर्स के हैं जहां पर गवर्नमेंट का विशेष रूप से फोकस है और वो फोकस इस बजट में भी ऐसे ही बना रहने की उम्मीद है। एनसीसी भी देखा जाए तो इस समय काफ़ी अच्छे वैल्यूएशन पर कंपनी ट्रेड करती है, डबल डिजिट आरओई वाली कंपनी है और ये कंपनी इस साल के अंदर अच्छी खासी परफॉर्मेंस दिखाने का दमखम भर रही है, क्योंकि कंपनी की ऑर्डर विजिबिलिटी भी काफ़ी कुछ बता रही है। तो मुझे लगता है एनसीसी भी देखा जाए तो इस साल आपको बजट से पहले एक अच्छी खासी रैली दिखा सकता है और बजट के बाद भी, क्योंकि एनसीसी इस समय एक स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट है और इसकी जो ऑर्डर बुक है वो क्लियर कट ये बता रही है कि सारे ही सेगमेंट का मज़ा इस कंपनी को मिल रहा है और ज़्यादातर इस कंपनी के वो सेगमेंट हैं जहाँ पर गवर्नमेंट का विशेष रूप से फोकस है। तो मेरी नज़र में आप एनसीसी को भी बजट से पहले फोकस में रख सकते हैं। ये कंपनी आपको शॉर्ट टर्म रैली दिखाने के लिए तैयार दिख रही है। तो आज हमने जो भी पांचों कंपनी आपके साथ डिस्कस करी हैं, इनके अंदर दमखम है प्री बजट रैली दिखाने का और पोस्ट बजट रैली भी इनके अंदर काफ़ी अच्छी दिख सकती है, इनके फंडामेंटल, फाइनेंशियल्स, ऑर्डर बुक और सेक्टर के अंदर पॉजिटिव माहौल की वजह से। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मुलाकात करते हैं एक नई वीडियो के साथ। फिलहाल के लिए नमस्कार।